नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे की नोटिपैन टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, नोटिपैन टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और नोटिपैन टैबलेट की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे की नोटिपैन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, Notipan एक ब्रैंड नेम है Notipan टैबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है Notipan टैबलेट के अंदर सॉल्ट कमपोजिशन प्रेगाबेलिन 75 mg और नौरचुप्तिलिन 10 mg होता है Notipan टैबलेट का उप्योग नूरोपेथिक दर्द को ठीक करने के लिए किया जाता है नूरोपेथिक दर्द का मतलब होता है नसो का दर्द नियूरोपैथिक दर्ध होने पर बहुत तेज दर्ध होना, जलन होना, सुईया चुगने जैसी समवेधना होना, हातों वपैरों का सुन्न पड़ जाना, मास पेशियों में कमजोरी होना और बिजली के करण्ट की तरह जटके के साथ दर्ध होना आदी लक्षन नियूरोपैथिक दर्ध होने पर हो सकते हैं, डाइबिटीज होने पर शराप का अधिक सेवन करने पर, शरीर में विटामिन B12 की कमी होने पर, शरीर में कमजोरी होने पर, शरीर में खून की कमी होने पर और रीड की हड़ी से संबंधित कोई समस्या होने पर या होने पर भी notipen tablet का उपियोग किया जाता है. फाइब्रो मायल्जिया होने पर पुरे शरीर में दर्थ होने लग जाता है और शरीर में ठकान रहने की समस्या हो सकती है. इसके अलावा notipen tablet मिर्गी और दोरों को भी कंच्रोल करने में मदद करती है. जिन व्यक्तियों को मिर्गी या दोरे आते हैं, ऐसे व्यक्तियों को भी डॉक्तर अन्य दवाओं के साथ नोर्टिपैन टैबलेट को लेने की सला दे सकता है. इसके अलावा कमर में दर्ध होने पर, रीड की हड़ी में कोई चोट लगने पर और डाइबिटिक निूरोपैथी होने पर भी डॉक्तर नोर्टिपैन टैबलेट को लेने की सला दे सकता है. साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में नोर्टिपैन टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं. लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में नोर्टिपैन टैबलेट की वज़ह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं. जैसे वजन का बढ़ना, नीम्द अधिक आना, सिर्दर्ध होना, सिर्चक्राना, कब्ज होना, मुँ में सुखापन होना, ध्यान लगाने में परेशानी होना, शरीर में प्लेटलेट काउंट कम होना, घबराहट होना, बलड प्रेशर कम होना, हाथों व पैरों में सूजन ह आखों से धुंदला दिखाई देना, पसीना अधिक आना और शरीर में ठकान होना आधी साइड इफेक्स नोर्टिपैन टैबलेट की वज़ा से हो सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे की नोर्टिपैन टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है। नोर्टिपैन टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्टर नोर्टिपैन टैबलेट को दिन में एक ही बार और शाम को सोते समय लेने की सलाह देते हैं। नोर्टिपैन टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको नोर्टिपैन टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि नोर्टिपैन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। नोर्टिपैन टैबलेट के साथ अंगूर, अंगूर का जूस या खटे फलो के जूस का सेवन नहीं करना चाहिए। क्योंकि नोर्टिपैन टैबलेट के साथ खटे फलो का सेवन करने की वज़़से unwanted side effects हो सकते हैं। नोर्टिपैन टैबलेट की वज़़से त्वचा धूप के प्रती बहुत ज्यादा समवेधन शील हो जाती है, जिसकी वज़से सन्बन होने का जोखिम अधिक हो जाता है। इसलिए आपको तेज धूप में बाहर जाने से बचना चाहिए। अगर आपको किसी कारणवर्ष धूप में जाना भी पड़ता है, तो आपको सूरज की धूप में जाने से पहले अपने चेहरे पर संस्क्रीन लोशन को लगाना चाहिए। या आप धूप से बचाव करने के लिए अंब्रेला यानी छत्ते का भी प्रयोग कर सकते हैं। ज्यादा गंभीर हो सकती हैं। और सीरियस साइड इफेक्ट्स होने का भी जोखिम अधिक हो जाता है। लिवर या किड्नी की कोई गंभीर बीमारी होने पर नोटिपैन टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडीशन्स में डॉक्तर की सला के बिना नोटिपैन टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं के लिए नोटिपैन टैबलेट का सेवन करना सुरक्षितवर रेक्मेंडेड नहीं है। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका नोटिपैन टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं। झाल